Hello everyone, my name is Meet and you are watching Technical Government Job All Over India YouTube channel. आज की वीडियो बहुत ज़्यादा आपके लिए बेनिफिशियल होने वाली है क्योंकि आज मैं आपके लिए लेकर आ चुकी हूँ फ्लिपकार्ट की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहाँ पे आपके ये purely work from home job रहने वाली है। आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप इन अपडेट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या रहने वाली है एलिजिबिलिटी, हर चीज़ को डिटेल में कवर करने वाले हैं। आपने वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक ज़रूर देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी काफ़ी सारे डिपार्टमेंट हैं जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपने क्वालिफिकेशन, सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। इसको अगर आप गूगल पे टाइप करेंगे तो आपके लिए बेनिफिशियल रहेगा। आप कैटेगरी वाइज वैकेंसी सीधा वहां से सर्च कर पाएंगे और अपने क्वालिफिकेशन वाइज भी। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बात करेंगे फ्लिपकार्ट की लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पे आपके ये purely work from home job रहने वाली है। कोई लोकेशन का बैरियर नहीं है, हर कोई आप में से अप्लाई कर सकता है। आप इंडिया में किसी भी सिटी, विलेज, डिस्ट्रिक्ट, टाउन के रहने वाले हैं, आप में से हर कोई एलिजिबल है, हर कोई अप्लाई कर सकता है। अगर हम यहाँ पे एज लिमिट की बात करें, आपकी एज मिनिमम 18 मैक्सिमम जितनी भी है, आप इन अपडेट के लिए एलिजिबल हैं और अप्लाई कर सकते हैं। कोई एप्लीकेशन फ़ी भी आपको पे नहीं करनी होगी, चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है चाहे अनरिजर्व कैंडिडेट है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इन अपडेट के लिए अप्लाई करना होगा। मेल हो फीमेल हो दोनों अप्लाई कर सकते हैं। दो तरीके की जॉब प्रोफाइल आई हुई है, आप यहाँ पे दोनों के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपके सिलेक्शन के चांसेस और भी बढ़ जाएंगे। कैसे बढ़ेंगे वो भी आगे आपको प्रॉपर गाइड करने वाली हूँ। सो वीडियो को लास्ट तक देखना, हर चीज़ हम स्टेप बाय स्टेप कवर करने वाले हैं। कौन कौन सी वैकेंसीज आई हैं, कैसे आपको किन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर लेना है। तो यहाँ पे दो टाइप की वैकेंसीज आई हुई है डायरेक्टली फ्लिपकार्ट की तरफ से, जहाँ पे एज अ फ्रेशर आपकी हायरिंग होने वाली है। बहुत सारे कैंडिडेट आप में से इसके लिए एलिजिबल होने वाले हैं और अप्लाई कर सकते हैं। सबसे अच्छी बात, इन अपडेट के लिए कोई फ़ी पे नहीं करनी है, ना आपका इसमें कोई एग्जाम होने वाला है, ना ही कोई इन्वेस्टमेंट यहाँ पर रहने वाली है। चाहे आप रिजर्व कैंडिडेट है चाहे अनरिजर्व कैंडिडेट है, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको इन अपडेट के लिए अप्लाई कर लेना होगा। तो एज अ फ्रेशर आपकी इसमें हायरिंग है, आप किसी भी क्वालिफिकेशन बैकग्राउंड से आप एलिजिबल हैं और इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे अलग अलग अपडेट आए हुए हैं, अलग अलग क्वालिफिकेशन वाइज है, तो मेल फीमेल दोनों के लिए अलग अलग वैकेंसीज आई हुई है। आपकी एज 18 प्लस जितनी भी है, आप इन अपडेट के लिए ज़रूर से अप्लाई करना। स्टेप बाय स्टेप आपको प्रॉपर स्क्रीन शेयर करके बताऊंगी कैसे आपको इसके लिए अप्लाई कर लेना है। उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं, इसी तरह से चाहते हैं हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए, तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक करना, ताकि हर एक अपडेट आप तक टाइम पर पहुंच जाए। बाकी इस अपडेट के अलावा और भी बहुत सारी डिपार्टमेंट है जिनकी वैकेंसीज आउट हो चुकी हैं। आप अपनी क्वालिफिकेशन, सिटी या फिर डिस्ट्रिक्ट के अकॉर्डिंगली हमारी ऑफिशियल वेबसाइट www.clory.com पर विजिट करके इन्फॉर्मेशन लेकर अप्लाई कर सकते हैं। लिंक वेबसाइट का डिस्क्रिप्शन में आपको दिया गया है, आप देख भी पा रहे हैं। अगर आप इसको गूगल पे टाइप करेंगे ना तो आपको फर्स्ट नंबर पे हमारी ऑफिशियल साइट मिल जाएगी। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते हुए बात करेंगे Flipkart work from home job opportunity के बारे में, कैसे अप्लाई करना है, क्या क्या एलिजिबिलिटी इसमें रहने वाली है। और सबसे पहले एक वीडियो को प्यारा सा लाइक ज़रूर करना, आपका एक लाइक मोटिवेट करता है आपके लिए नए नए अपडेट लेकर आने का। और आप किस लोकेशन से इस वीडियो को देख रहे हैं, कि आपकी क्वालिफिकेशन है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखना ताकि आपके नियर बाई जितनी भी वैकेंसीज आई हम ज़्यादा से ज़्यादा उसको कवर कर पाए। तो फिलहाल बात करें फ्लिपकार्ट की आई हुई लेटेस्ट जॉब वैकेंसीज के बारे में, जहां पर ये आपकी purely work from home job रहने वाली है। एक्चुअल में दो तरीके की अपडेट आई है। सबसे पहले पहले जॉब की बात करते हैं, फ्लिपकार्ट के ही दोनों आए हुए हैं। सबसे पहला जो अपडेट आ रहा है work from home voice process के लिए आ रहा है। बहुत ही रिप्यूटेड जॉब है ये आपकी। पैकेज इसमें आपको बहुत बढ़िया प्रोवाइड किया जा रहा है, वो भी एज अ फ्रेशर। यहाँ पे इन्होंने क्लियरली डिस्क्राइब किया है जीरो से वन ईयर का एक्सपीरियंस है, आप अप्लाई करिए। जीरो मतलब एज अ फ्रेशर आप अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, चाहे मेल कैंडिडेट है चाहे फीमेल कैंडिडेट है, दोनों अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर बात करें, इन्होंने क्लियरली डिस्क्राइब किया we are hiring for work from home, तो आपको कहीं भी नहीं जाना, घर पर बैठकर ही आपको इसके लिए वर्क कर लेना होगा। तो इसमें अगर हम पैकेज की बात करें तो अलग अलग प्रोफाइल के अकॉर्डिंगली यहाँ पर पैकेज आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। एज अ फ्रेशर आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर लैंग्वेजेस की बात करें, आपको अपनी लोकल लैंग्वेज आती है तो ये आपके लिए प्लस पॉइंट है, आप इसके लिए अप्लाई करना। और इसमें जो सैलरी है वो अलग अलग लैंग्वेजेस वाइज आपको दी जा रही है। तो आपको लोकल लैंग्वेज आती है, हिंदी भी आती है, आपके लिए प्लस पॉइंट रहने वाला है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे twelfth pass, graduate, diploma, degree वाले अप्लाई कर सकते हैं फर्स्ट वाली जॉब की जिसकी हम बात कर रहे हैं। यहाँ पे अगर हम यहाँ पे वर्क की बात करें कि आपका वर्क रहने वाला है, तो फ्लिपकार्ट के जो भी क्लाइंट्स हैं या कस्टमर हैं उनकी आपको बस क्वेरी को रिजॉल्व करना रहेगा। मतलब उनकी कोई भी क्वेश्चनिंग है आपको उनको आंसर करना होगा। इसके अलावा कोई भी उनको डाउट है या फिर कोई भी कंप्लेंट है उसको आपको सुन के उनको रेजोल्यूशन देना होगा। ये बेसिकली आपका वर्क इसमें रहने वाला है। और इसमें सैलरी के साथ साथ अदर बेनिफिट भी आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। लोकेशन में सीधा इन्होंने मेंशन किया है वर्क फ्रॉम होम है, तो लोकेशन की तो बात ही नहीं है, हर कोई आप में से अप्लाई इसके लिए कर सकता है। तो यहाँ पे ट्रेनिंग आपको दी जाने वाली है, थर्टी डेज़ की ट्रेनिंग है और ट्रेनिंग में भी आपको सैलरी पे की जाने वाली है। सारी चीज़ें इन्होंने मेंशन यहाँ पर की हुई है। मैंने आपको बताया था दो तरह की प्रोफाइल है, ठीक है। ये जो पहले की हम बात करें ना, यहाँ पे इन्होंने नोटिफिकेशन में ही अपनी ईमेल आईडी मेंशन की हुई है, आपको दिखा देती हूँ। आप देख पा रहे हैं इसी नोटिफिकेशन पे इन्होंने मेंशन किया हुआ है, जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इन्होंने अपना व्हाट्सएप नंबर भी यहाँ पे मेंशन किया है एचआर का, सीधा आप उनको रिज्यूमे अपना मेल कर सकते हैं। इसके अलावा अब हम बात करते हैं सेकंड प्रोफाइल के बारे में। तो सेकंड प्रोफाइल जो है वो आ चुकी है क्यू ए एग्जीक्यूटिव की वैकेंसीज है, जो कि क्वालिटी के लिए आपकी वैकेंसीज आई हुई है। इसके लिए भी एज अ फ्रेशर आपकी हायरिंग होने वाली है और मैं तो बोलती हूँ बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए आ चुकी है, जहाँ पे क्यूए की जॉब के लिए एज अ फ्रेशर हायरिंग हो रही है और मेल फीमेल दोनों के लिए ये हायरिंग है और यहाँ पर अप्लाई आप जरूर से करना। सैलरी पैकेज स्टार्टिंग की बात करूँ तो यहाँ पे 2.25 लाख पर एनम तक का आपका पैकेज इसमें रहने वाला है। यहाँ पे अगर हम वर्क की बात करें, क्या क्या आपका इसमें वर्क रहने वाला है या क्या क्या स्किल्स आपके रिक्वायर्ड है, तो यहाँ पे वर्क की बात करें डेटा कलेक्शन का वर्क रहने वाला है, मैनेजमेंट का है, problem solving and planning skills आप में होने चाहिए। इसके अलावा ऑर्गेनाइजेशन स्किल्स आप में होने चाहिए, मतलब किस चीज़, किसी भी चीज़ को या कोई प्रोजेक्ट है किस तरीके से आप उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं, वो स्किल्स आप में रिक्वायर्ड है, तो आप यहाँ पर अप्लाई ज़रूर से करना। स्किल्स की बात करें तो आपके यहाँ पे गुड कम्युनिकेशन स्किल्स रिक्वायर्ड है, वर्बल एंड रिटन बोथ में। इसके अलावा टीम वर्क स्किल्स आप में होने चाहिए, मतलब टीम में रहकर किस तरीके से वर्क किया जाता है या करना चाहिए। यहाँ पे इन्होंने जॉब डिस्क्रिप्शन में हर एक चीज़ डिस्क्राइब की हुई है, क्या क्या आपका वर्क इसमें एक्चुअली रहने वाला है, क्या क्या स्किल्स रिक्वायर्ड है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है, आप रीड भी कर सकते हैं। इसके लिए अलग मेथड है अप्लाई करने का, दिखाती हूँ किस तरीके से। प्रोफाइल आप देख पा रहे हैं, क्यू ए एग्जीक्यूटिव की ये प्रोफाइल है और ये आपकी क्वालिटी एश्योरेंस के लिए है, फुल टाइम आपकी ये जॉब रहने वाली है, ठीक है। और इस वाले जॉब के लिए बी ई बी टेक जिन्होंने किया है वो वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, इवन ग्रेजुएट भी अप्लाई कर सकते हैं। आपने ग्रेजुएशन किसी भी डिसिप्लिन में अगर पास आउट की हुई है। अब यहाँ पर अप्लाई के लिए आपको क्या करना है, इस ऑप्शन पे क्लिक करना है रजिस्टर करने के लिए, सेकंड ऑप्शन पे क्लिक करना है लॉगिन करने के लिए, ठीक है। लॉगिन आप पहले नहीं कर सकते क्योंकि आपने पहले रजिस्टर नहीं किया, तो सबसे पहले आपको फर्स्ट ऑप्शन पे ही क्लिक करना है फॉर रजिस्ट्रेशन। तो यहाँ पे अपना फुल नेम मेंशन करना है एज पर गवर्नमेंट आईडी। उसके बाद आपको अपनी ईमेल आईडी मेंशन करनी है, पासवर्ड रखना होगा, कॉन्टैक्ट नंबर मेंशन करना होगा, लेटेस्ट रिज्यूमे यहाँ अपलोड करके ये ऑप्शन आपकी ऑटोमेटिकली हाईलाइट हो जाएगी जैसे आप सारी चीज़ें फिल कर देंगे। तो यहाँ पे आप रजिस्टर पे क्लिक कर देंगे, हो जाएगा, ठीक है। अब बैक ऑप्शन पे जाएंगे, जब लॉगिन के लिए आपको बोल रहा है यूजर नेम पासवर्ड मेंशन करके, जो ईमेल आईडी आपने यहाँ मेंशन किया है वही वहाँ मेंशन करनी है, जो पासवर्ड यहाँ रखा है वही वहाँ मेंशन करके लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको अप्लाई करना होगा अपनी डिटेल्स फिल करके, आपका नेम, कॉन्टैक्ट नंबर, क्वालिफिकेशन, कब पास आउट किया, कहाँ से पास आउट किया and other required information fill करनी है। लेटेस्ट रिज्यूमे अपलोड कर देना है आपको। जो जो चीज़ें आपसे मांग रहे हैं, आप फ्रेशर हैं या एक्सपीरियंसड हैं, फ्रेशर है तो फ्रेशर पे क्लिक कर देना है। आपका एड्रेस क्या है, क्योंकि अगर कोई एसेट्स आपको प्रोवाइड किए जाने वाले हैं कंपनी की तरफ से वर्क करने के लिए तो उसके लिए आपका होम एड्रेस होना चाहिए, तो वो आपको एक्यूरेट अपना फिल करना होगा ताकि कंपनी अगर आपको कुछ भी भेजती है, ठीक है, कोई भी एसेट्स भेजती है तो उनको एड्रेस आपका मिल पाए, तो बिल्कुल एक्यूरेट आपको फिल करना होगा। उसके बाद लास्ट में आपको सबमिट पर क्लिक कर देना होगा। अब आप सोच रहे होंगे अप्लाई तो कर दिया, फिर सिलेक्शन कैसे होने वाली है।
चाहे आप फर्स्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, चाहे सेकंड प्रोफाइल के लिए अप्लाई कर रहे हैं, दोनों के लिए आपको कुछ डेज वेट करना होगा, सेवन टू टेन डेज आप मान के चलिए। अगर आपके प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड होती है, आपको कॉल आने वाली है एचआर की तरफ से रिगार्डिंग इंटरव्यू, उसके बेसिस पर कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी डाउट है, कमेंट जरूर करना, मैं डेफिनेटली आपका रिप्लाई करूंगी। चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना। चलिए आज के लिए इतना ही, अब हम नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे। Thanks for watching.